सर्दियों के मौसम में अक्सर भूख भी ज़्यादा लग जाती है और खाने के बाद कुछ मीठा खाने का मन भी करता है। तो चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही आसान, बहुत ही हेल्दी और ना कोई चीनी ना कोई गुड़ के Dates गोंद पाक। तो यहाँ पर हमने पहले लो फ्लेम पर रोस्ट कर लिया है डेसिकेटेड कोकोनट, फिर ऐड कर देंगे मेलन सीड्स, पॉपी सीड्स या जो भी सीड्स आपके पास अवेलेबल हैं आप उसमें ऐड कर सकते हैं। जो खसखस है, पॉपी सीड्स है और उसका Dates का कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया लगता है और थोड़ी सुंदरता बढ़ा देता है, तो ज़रूर ऐड करें। फिर हमने कुछ ड्राई फ्रूट्स रोस्ट कर लिए थे, फिर हम ऐड कर देंगे गोंद। अब गोंद को आपको लो फ्लेम पर पकाना है ताकि वो अच्छे से पक जाए, नहीं तो वो अंदर से कच्चे रह जाएंगे। उसे अच्छे से मैश कर दें। फिर उसी कढ़ाई में थोड़ा सा घी ऐड करें और जो हमने Dates का पेस्ट बनाया था वो इसे हम अच्छे से ऐड कर देंगे। यहाँ पर इसे पका लेंगे, फिर ऐड कर देंगे इसके अंदर हमने जो गोंद मैश की थी वो, डेसिकेटेड कोकोनट, जो चॉप्ड नट्स, सीड्स, जो भी हमने जो रोस्ट की थी चीज़ें सारी हम इसमें ऐड कर देंगे और सब ऐसे कंबाइन हो जाएगा तो थोड़ा सा हम यहाँ पर सौंठ और इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे। फिर एक ग्रीस्ड मोल्ड में आप इसे अच्छे से सेट कर दें और बस थोड़ा सा गार्निश कर दें ऊपर से। इसे आप एज अ प्री वर्कआउट, खाने के बाद का मीठा या एज अ एनर्जी बार भी खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगता है, बहुत ही स्वाद लगता है, तो ये सीज़न ज़रूर ट्राई करें। ऐसे रेसिपीज़ के लिए फॉलो करें, एंजॉय।